हाय गाइस, कैसे हैं आप? मैं हूं मोनिका और आप देख रहे हैं मेरा चैनल Cook with Monika. आज हम बना रहे हैं बड़े लाजवाब परांठे। दोस्तों, घर पे कुछ भी नहीं है, आलू नहीं है, कोई बेसन नहीं है। हम सादे गेहूं के आटे से इतने टेस्टी परांठे बनाएंगे कि आप रोज़ बनाने की इतनी ईजी रेसिपी और टेस्टी रेसिपी है। कुछ भी ना रखा हो तो आप फटाफट से ये परांठे बनाएंगे, मेहमान के घर में हर कोई खुश हो जाएगा। कैसे बनाएं, कैसे परांठे बनाते हैं, तो चलिए रेसिपी देख लेते हैं। हम बना रहे हैं Dahi Aur Pyaz k Paranthe. इसके लिए मैं गेहूं का आटा, सादा आटा जो हम रोज़ रोटी बनाने के लिए इस्तेमाल करते हैं वो ले रहे हैं। इसमें और कोई आटा हमें सूजी, बेसन, मैदा नहीं मिलाना है। ये खाली गेहूं के आटे से बनेंगे, बहुत हेल्थी रेसिपी है। इसमें डाल रहे हैं प्याज खूब सारे, यानी दो कप आटा है तो आधे कप से थोड़े ज़्यादा मैंने प्याज लिए। बारीक कटे प्याज ले लीजिए, थोड़ा अदरक भी ऐड कर रही हूँ, थोड़ी हरी मिर्च भी ऐड कर रही हूँ। दही के साथ अदरक का कॉम्बिनेशन बहुत अच्छा रहता है, तो हरी मिर्च, धनिया, अदरक, प्याज ये ऐड कीजिए। और इसमें दही ऐड करेंगे। मैं इसमें दो बड़े चम्मच दही ऐड कर रही हूँ। खट्टा दही ले सकते हैं आप, या फिर आपके पास फ्रेश दही है तो वो ले सकते हैं। तो मैं ये फ्रेश दही इस्तेमाल कर रही हूँ, हल्का खट्टा हो तो भी चलेगा। दो कप आटे में आप दो बड़े चम्मच दही ऐड कीजिए। और इसे सूखे मसाले ऐड करें, यानी मैंने इसमें एक टीस्पून जीरा ऐड किया है। चटपटेपन के लिए मैं इसमें ऐड कर रही हूँ अनारदाना। आपके पास अनारदाना नहीं है आप स्किप कर दीजिए, लेकिन जब भी परांठे बनाएं तो अनारदाने से स्वाद कई गुना बढ़ जाता है, ज़रूर रखा करें घर में। नहीं है तो कोई बात नहीं। और साथ में हाजमे के लिए मैं इसमें अजवाइन थोड़ी ऐड कर रही हूँ। मैं इसमें ऐड कर रही हूँ धनिया पाउडर। धनिया पाउडर आप दो टीस्पून ऐड कीजिए, इससे खुशबू बहुत अच्छी आती है, धनिया से फ्लेवर अच्छा आता है, टेस्ट अच्छा रहता है। लाल मिर्च टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड कीजिए। थोड़ी सी हल्दी ऐड कीजिए, हल्दी से हमारे पराठे का रंग बहुत अच्छा हो जाएगा। और नमक अपनी पसंद से आप ऐड कर दीजिए। अब हम सभी चीज़ों को आपस में अच्छे से ऐड करें ताकि आटे में इवनली सभी चीज़ें मिक्स हो जाएं। और फिर सादा पानी लेंगे और पानी से हम आटा लगाएंगे। थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करते हुए हम इसमें अब अच्छे से नरम मुलायम आटा गूंदेंगे। बहुत सख्त आटा मत गूंदेगा, नहीं तो परांठे सॉफ्ट नहीं रहते। चाहते हैं परांठे सॉफ्ट रहें, या सफ़र में भी आप अगर ये परांठे ले जाएंगे ना, तो ये अगर सुबह परांठे बना रहे हैं तो अगले दिन भी परांठे नरम और टेस्टी रहेंगे। देखिए पानी ऐड कीजिए, आटा गूंदिए। हमारा गूंद कर रेडी है। इसे पाँच मिनट रेस्ट कराइए, फिर हम परांठे बनाते हैं। देखिए आटा बिल्कुल रेडी है और अभी से कितना अच्छा लग रहा है और सादे आटे का परांठा कितना टेस्टी बनने वाला है। सूखा आटा लीजिए और बड़ा सा पेड़ा लीजिए, जैसे हम रोटी के लिए पेड़ा लेते हैं, लोई लेते हैं, उससे हम बड़ी आकार की लोई लेंगे। और सूखा आटा लगाकर पहले इसे गोल बेल लेंगे, फिर अंदर तेल लगाकर हम परांठे बनाएंगे। मैं इसके स्क्वायर यानी चौरस परांठे बना रही हूँ, आप लच्छा परांठा भी बना सकते हैं। तो देखिए मैंने अब इसे पहले ऐसे ही सिंपल सा मैं बेल रही हूँ, कोई राउंड बनाने की भी ज़रूरत नहीं है, जैसे बेलता है बेल लीजिए। फिर बीच में तेल लगाइए, आप देसी घी भी लगा सकते हैं, मैं ये तेल इस्तेमाल कर रही हूँ। अब इसमें देखिए ऊपर भी ऑयल लगा लीजिए इस तरह से लेयर ताकि बनी रहे। और इस तरह से हाथ में जो तेल लगा है आप सभी लेयर्स में लगा लीजिए, ऊपर से भी आप अलग से और तेल भी ले सकते हैं। इस तरीके से फोल्ड कर कर स्क्वायर शेप मैंने दे दी है। और अब मैं परांठा बेल लूँगी। मैंने जैसे कि पहले भी कहा, आप लच्छा परांठा भी बना सकते हैं।
पराठा हमारा देखिए बिल्कुल रेडी हो गया है और तवा भी हमारा गर्म है तो सेक लेते हैं इसे। आप तवे पर इसे अच्छे से सेक लीजिए, फिर तेल डालिए और फिर इसे क्रिस्पी कीजिए। आप देसी घी में भी बना चाहें बना सकते हैं। अगर आप बिना सेके बनाना चाहें तो वैसे भी बना सकते हैं। यानी कि आप बिना तेल के भी पकाना चाहें, बिना तेल के पकाइए, ऊपर से मक्खन रखकर खा सकते हैं। ये तो रेडी हो गया क्रिस्पी, इसे सर्व करते हैं। तो देखिए गर्मा गर्म हमारे सादे आटे के लेकिन बहुत ही टेस्टी दही और प्याज के परांठे रेडी हैं। बहुत आसान है। हम आलू का पराठा सोचते हैं, हम कुछ मिस्सा पराठा सोचते हैं, लेकिन उसमें कुछ मेहनत रहती है, लेकिन ये तो बहुत ईजीली हमने बना लिया। आप इसे जिसके भी खिलाएँगे ना, सब कहेंगे कि कैसे बना, आपसे रेसिपी सब मांगेंगे। सिंपल है, लेकिन बहुत ही बढ़िया रेसिपी है। देखिए मेरे पास आम का पुराना अचार रखा है, मैंने मक्खन और अचार के साथ ये पराठा सर्व कर दिया। ये तो पराठा हमारा रेडी है और ये बहुत ही ज़्यादा चटपटा और क्रिस्पी है। इसमें प्याज का भी बहुत अच्छा फ्लेवर आ रहा है, जो मैंने अनारदाना ऐड किया ना उसमें से भी बहुत ही अच्छा फ्लेवर आ रहा है। आप बिना अनारदाना के बनाएं तो भी बना लीजिए, अगर नहीं है लेकिन ऐड कर देंगे तो और मज़ा आ जाएगा। बहुत ही अच्छे क्रिस्पी और नर्म मुलायम पराठे बने। तो मुझे पूरी उम्मीद है आपको ये रेसिपी अच्छी लगी होगी और आप अगली बार जब भी ये पराठा बनाएंगे तो मुझे ज़रूर बताएंगे कमेंट करके कि आपको कैसा लगा। अभी के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया और फिर लेकर आऊँगी नई नई रेसिपीज़।